Hello and welcome to loveneeshsirkiclass. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की आकलन वर्कशीट नंबर फोर, जो कि कक्षा नौवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है सामाजिक विज्ञान से। और इसमें हमें करना क्या है? सबसे पहले हमें क्या करना है, निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्पों पर सही का निशान लगाना है। यहाँ पर एक आपको पैराग्राफ दे रखा है जिसको आपको ध्यान से पढ़ना है और फिर नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना है। तो चलिए जल्दी से इस पैराग्राफ को पढ़ लेते हैं। भारत का भौतिक मानचित्र देश के अंदर स्थित प्रमुख भौतिक लक्षणों को दिखाता है। यह अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं भी दिखाता है। यह विशेष लक्षणों को भिन्न रंगों से दिखाता है, जैसे कि जल को नीले रंग से, मैदानों को हरे रंग से, पर्वतों को भूरे रंग से। भारत के छह प्रमुख भौतिक लक्षण हैं और इसके अतिरिक्त अन्य प्रमुख भौतिक विशेषताएं जैसे कि नदियां और झीलें आदि भी हैं। दूसरी ओर भारत का राजनीतिक मानचित्र उनकी सीमाओं को दिखाता है। यह अंतरराष्ट्रीय सीमाओं और पड़ोसी राज्यों को भी दिखाता है। यह विभिन्न रंगों में हो सकता है। तो ये तो हमने पैराग्राफ पढ़ लिया। अब इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर। पहला प्रश्न है कि कौन सा मानचित्र भारत के मैदानों, मरुस्थल और पर्वतों को दिखाता है? राजनीतिक, भौतिक, उपरोक्त दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जिसमें फिजिकल फीचर्स यानी कि भौतिक लक्षण देखते हैं वो है भौतिक मानचित्र। अन्य देशों के साथ लगने वाली सीमाओं को क्या कहते हैं? राष्ट्रीय सीमा, राज्य सीमा, अंतरराष्ट्रीय सीमा या इनमें से कोई नहीं? तो सही उत्तर है अंतरराष्ट्रीय सीमा। किसी भौतिक मानचित्र में इनमें से कौन सा रंग जल वाले क्षेत्र को दिखाता है? जल से यानी पानी को हम किस रंग से दिखाते हैं? लाल, हरा, भूरा या नीला? सही उत्तर है नीला। भारत के कितने प्रमुख भौतिक विभाग हैं? छह, चार, पांच या तीन? तो अभी अभी हमने समझा है छह। उसके बाद पांचवा प्रश्न, भारत का कौन सा मानचित्र राज्य और उनकी सीमाओं को दिखाता है? राजनीतिक, भौतिक, उपरोक्त दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं? सही उत्तर है राजनीतिक मानचित्र। फिर इसके बाद ये तीन तीन मार्क्स के पांच प्रश्न हैं जिनके उत्तर अब हम करेंगे। पहला प्रश्न है कि भारत के लिए अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का क्या महत्व है? देखिए, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह लगभग पाँच सौ बहत्तर छोटे द्वीपों से मिलकर बना है, छोटे बड़े द्वीपों से, जिनमें से सिर्फ कुछ ही द्वीपों पर लोग रहते हैं। इनकी राजधानी पोर्ट ब्लेयर है और भारत का यह केंद्र शासित प्रदेश हिंद महासागर में स्थित है और भौगोलिक दृष्टि से दक्षिण पूर्व एशिया का ये हिस्सा है। फिर सातवां प्रश्न, भारत के किन्हीं तीन भौतिक विभागों के नाम लिखिए। पहला है हिमालय पर्वत, उत्तरी मैदान और प्रायद्वीपीय पठार। उसके बाद आठवां प्रश्न, भारत के किन्हीं तीन राज्यों के नाम और उनकी राजधानियों के नामों के साथ लिखना है। तो तीन राज्य हैं, देखिए महाराष्ट्र, इसकी राजधानी क्या हो गई? मुंबई। मध्य प्रदेश, इसकी राजधानी भोपाल। उत्तर प्रदेश, इसकी राजधानी लखनऊ। उसके बाद नौवां प्रश्न, प्रवाल क्या है, वर्णन कीजिए। देखिए प्रवाल या पोलिप्स कम समय तक जीवित रहने वाले सूक्ष्म प्राणी होते हैं जो कि समूह में रहते हैं और इनका विकास छिछले गर्म जल में होता है और इनसे कैल्शियम कार्बोनेट का स्राव होता है। और उसके बाद है प्रश्न नंबर दस, लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बीच क्या प्रमुख अंतर हैं? तो इस तरह से आपको अंतर लिखने हैं कि लक्षद्वीप समूह केरल के मालाबार तट के पास अरब सागर में स्थित है और अंडमान निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में उत्तर में फैले, उत्तर से दक्षिण भी आना चाहिए, द्वीपों की माला है। फिर लक्षद्वीप में छत्तीस द्वीप पाए जाते हैं और यहाँ द्वीपों की संख्या पाँच सौ बहत्तर है। लक्षद्वीप छोटे छोटे प्रवालों से निर्मित हैं, जबकि अंडमान निकोबार द्वीप समूह का निर्माण अल्पाइन काल की वलन प्रक्रिया से हुआ है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक दीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जल्दी से जल्दी अपने ही चैनल loveneeshsirkiclass के सब्सक्राइबर्स को फिफ्टी के या उससे ज़्यादा भी पहुंचा दीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.